नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है the investment Guruji channel में। आज की इस वीडियो में हम लोग रिलायंस इंडस्ट्रीज के जो जियो यहाँ पे सेगमेंट है तो उनके नतीजे आ चुके हैं। तो ये क्वार्टर फोर के नतीजे जो आ चुके हैं तो उसका फर्स्ट ऑफ ऑल इस वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे। कंपनी की बात करें तो रिलायंस मार्केट कैप के हिसाब से जो है एनएससी में सबसे बड़ी कंपनी, तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है मंडे को एक्शन रहने वाला है। तो आज की वीडियो की बात करें तो हम लोग first of all quarter four के नतीजे जानेंगे और उसके बाद कंपनी के टेक्निकल जो है चार्ट है उसके ऊपर यहाँ पे बात करेंगे। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने the investment Guru channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। इसी के साथ बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों वीडियो की शुरुआत करता है रिलायंस जियो के यहाँ पे क्वार्टर फोर के यहाँ पे नंबर जानने के साथ। अगर हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखें, पीएटी देखें, जिसमें बढ़ोतरी हुई तेरह परसेंट की अगर हम लोग लास्ट ईयर से कंपेयर करें तो। इस साल की अगर बात करें तो चार हजार सात सौ सोलह करोड़ का कम जो है जियो थ्रू रिलायंस को यहाँ पे बस जो है यहाँ पे फायदा हुआ है। अगर हम लोग मार्केट का एस्टिमेट देखें तो four thousand six hundred and sixty six crore का अनुमान था, तो वहां से डेफिनेटली यहाँ पे नतीजे अच्छे आए। तो डेफिनेटली मार्केट के एक्सपेक्टेशन से जब भी नतीजे अच्छे आते हैं तो यहाँ पे अच्छा खासा एक्शन, पॉजिटिव एक्शन क्या है तो हम लोग रिलायंस में मंडे को देख सकते हैं। अगर हम लोग दोस्तों चार्ट पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे हम लोग पिछले कुछ महीनों से जो है एक्शन क्या हो रहा है वो देख पा रहे हैं। ये हम लोग डेली कैंडलस्टिक पे आ चुके हैं, यानी कि एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट करती है। अगर हम लोग first of all current level की बात करें तो करंट लेवल पे स्टॉक खड़ा है दो हज़ार तीन सौ पचास रुपए के आसपास। अगर हम लोग रिसेंटली बात करें तो रिसेंटली स्टॉक जो है दो हज़ार चार सौ रुपए के आसपास से रिजेक्शन दिया है और ये रिजेक्शन पहली बार नहीं तो मल्टीपल टाइम इस टाइप के रिजेक्शन हमने देखने को मिले हैं इसी लेवल के आसपास थे। तो दो हज़ार चार सौ करंट लेवल पे स्टॉक को एक जो है हम लोग कह सकते हैं हर्डल या फिर रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। अगर हम लोग रिसेंटली बात करें तो एक दो हज़ार दो सौ रुपए के आसपास का यहाँ पे स्टॉक ने सपोर्ट लिया था जब मार्केट गिरा था, तो ये भी स्टॉक गिरा था, लेकिन दो हज़ार दो सौ के लेवल के आसपास स्टॉक में यहाँ पे जो है कंसल्टेशन होके अभी स्टॉक फिर से यहाँ पे जो है एक नया कंसल्टेशन जोन बनाने की कोशिश कर रहा है, जो निकल के आता है दो हज़ार तीन सौ बीस रुपए से लेके दो हज़ार तीन सौ पचास रुपए के बीच में। ऊपरी लेवल से देखें तो दो हज़ार सात सौ रुपए जो कि दिसंबर मंथ में यहाँ पे जो है लेवल था पिछले साल, तो वहां से स्टॉक काफी टूटा, कंसोलिडेशन किया, ऊपर जाने की कोशिश की, दो हज़ार चार सौ तोड़ने की कोशिश की लेकिन नहीं तोड़ा और अभी दो हज़ार तीन सौ पचास से दो हज़ार चार सौ के बीच में अटक चुका है। तो करंट लेवल पे कंसोलिडेशन लेवल पे ये स्टॉक खड़ा है।
अभी अगर हमारी इस स्टॉक में पोजीशन होगी तो बिल्कुल भी डरना नहीं है। तो ऐसे स्टॉक डेफिनेटली कंसोलिडेशन लेवल से गुजरना पड़ता है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए हमेशा इस टाइप के स्टॉक बढ़िया रिटर्न देते हैं। तो अगर आपके पास ये स्टॉक हो, ऊपरी लेवल पे भी लिया हो तो डरने की जरूरत नहीं है, आप इस स्टॉक में बने रह सकते हो। अगर हम लोग फ्रेश खरीदारी की बात करें तो फ्रेश खरीदारी आप करंट लेवल पे थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी मात्रा में ऐड कर सकते हैं। अगर स्टॉक पचास रुपए नीचे मिलता है तो यहाँ पे एज अ कंजर्वेटिव टाइप का निवेशक आप यहाँ पे भी एंट्री कर सकते हैं। तो धीरे-धीरे एसआईपी के जरिए इस टाइप के स्टॉक में निवेश करते रहना चाहिए ताकि लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा खासा यहाँ पे जो है बेनिफिट हम लोग उठा सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा पर्सनल एनालिसिस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए, आपका हर एक लाइक यहाँ पे मेरा मोटिवेशन कॉन्फिडेंस बढ़ाता है। एज वेल एज अगर आपको यहाँ पे किसी दूसरे स्टॉक के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। तो दोस्तों that's all for this video, thanks for watching this video. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.